नमस्कार। भारत मौसम विज्ञान विभाग आपके अपने दैनिक मौसम पर चर्चा में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता है। आज 19 मार्च है। आइए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आपकी आज के मुख्य बिंदु की। तो अगर हम जैसा कि हम कल देख रहे थे, भारत के विभिन्न हिस्सों में थंडरस्टॉर्म की गतिविधियाँ बनी हुई थी और आज भी कमोबेश वैसी ही स्थिति देखने को मिलने की संभावना है। इसमें मुख्य रूप से उत्तर पश्चिम पूर्वी भारत में 19 और 20 तारीख को थंडरस्टॉर्म के साथ साथ हेल स्टॉर्म की स्थितियाँ बनती हुई दिखाई दे रही हैं। इसी के साथ साथ मध्य भारत, पश्चिम भारत और दक्षिण प्रादेशिक भारत में 19 तारीख को ये स्थिति यानी कि आज जारी रहने की संभावना है। वहीं अगर हम भारी वर्षा की बात करें तो पूर्वोत्तर राज्यों में 19 से लेकर के 21 मार्च के बीच में वाइड स्प्रेड रेनफॉल के साथ साथ एक दो स्थानों पर भारी बारिश होने की संभावना बनी हुई है। आइए सबसे पहले हम कल के मौसम की जो जानकारी है वो साझा कर देते हैं। अगर हम कल की बात करें तो ज़्यादातर भारत में कल हिस्सों में वर्षा का दौर बना रहा। इसी क्रम में भारी से अति भारी वर्षा यानी कि 12 सेंटीमीटर से लेकर के 20 सेंटीमीटर तक के स्तर की वर्षा भी एक दो स्थानों पर उड़ीसा में और भारी वर्षा यानी कि 12 सेंटीमीटर तक के स्तर की वर्षा बिहार, हरियाणा, छत्तीसगढ़, तटीय आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, रायलसीमा और तमिलनाडु में देखने को मिली है, क्योंकि काफ़ी मॉडरेट टू सीवियर थंडरस्टॉर्म की गतिविधियाँ थीं, सेल बने हुए थे, क्लाउडी अच्छी थी कंडीशंस, तो उसकी वजह से आ, कुछ कुछ स्थानों पर जैसा कि हमने अभी बताया भारी वर्षा भी एक दो स्थानों पर देखने को मिली। वहीं अगर हम ओलावृष्टि की बात करें तो कल जो है ओली ओलावृष्टि काफ़ी बड़े क्षेत्र में देखने को मिली है, जिसमें कुछ राज्यों के नाम हम बता रहे हैं जहां पर ओलावृष्टि होने की सूचनाएं प्राप्त हुई हैं कल, जिसमें उड़ीसा, बिहार, हरियाणा, पूर्वी राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात राज्य, मध्य महाराष्ट्र, मराठवाड़ा, विदर्भ, छत्तीसगढ़, तटीय आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, रायलसीमा और उत्तरी इंटीरियर कर्नाटका में ओलावृष्टि होने की सूचनाएं प्राप्त हुई हैं। अगर हम आज के सिनॉप्टिक सिस्टम की बात करें तो एक वेस्टर्न डिस्टर्बेंस जिसको पश्चिमी विक्षोभ बोला जाता है वो अभी मध्य भारत के आसपास बना हुआ है। इसके अलावा साइक्लोनिक सर्कुलेशंस भी छोटे छोटे साइक्लोनिक सर्कुलेशंस एरियाज में दिख रहे हैं, जैसे एक पूर्वी राजस्थान के साथ साथ हम पश्चिमी मध्य प्रदेश से सटे हुए निम्न क्षोभ मंडल में दिखाई दे रहा है, एक पश्चिमी राजस्थान के आसपास आपको दिखाई दे रहा है। इसी के अलावा ट्रफ लाइंस जो हैं जो कि मॉइस्चर ले जाने में सहायक बनी हुई हैं, जिसमें से एक पूर्वी राजस्थान से लेकर के उत्तर पश्चिम बंगाल की खाड़ी में से को एक ट्रफ लाइन जा रही है। इसी तरह में क्रम में एक जो है दक्षिण प्रादेशिक भारत में नॉर्थ साउथ जो ट्रफ लाइन है वो बनी हुई है। इसी के साथ साथ एक नया पश्चिमी विक्षोभ भी आज देखने को मिल रहा है पूर्वी ईरान और अफगानिस्तान के आसपास। तो ये आज के सिनॉप्टिक सिस्टम्स, इनके प्रभाव में भारत में आने वाले चार पाँच दिनों में मौसम की स्थितियाँ बनी रहेंगी। तो उसी को हम क्षेत्रवार डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले उत्तर पश्चिम भारत की बात करेंगे तो उत्तर पश्चिम भारत में आप देख सकते हैं कि वर्षा का दौर आज और कल देखने को मिल सकता है और उत्तराखंड में तो 19 से लेकर के इक्कीस मार्च के बीच में भी हेल स्टॉर्म होने की संभावना दिखाई देती है। तो कुल मिला के हम बोल सकते हैं उत्तर पश्चिम भारत में और इसके साथ साथ पश्चिमी हिमालय जो क्षेत्र है जिसमें इसके साथ जिसमें उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश है, इसके साथ साथ जो मैदानी इलाके हैं जैसे पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, उसमें आज और कल जो है वर्षा का दौर बने रहने की संभावना दिखाई देती है। इसी के साथ साथ अगर ओलावृष्टि की बात करें तो उत्तराखंड में उन्नीस से लेकर के इक्कीस बीच में, हिमाचल प्रदेश और पश्चिमी राजस्थान में आज और उत्तर प्रदेश और पूर्वी राजस्थान में उन्नीस और बीस तारीख को ये स्थिति दिखाई देती है। अगर हम दिल्ली की बात करें तो दिल्ली में अभी की स्थिति है कि अभी दक्षिणी दिल्ली के आसपास जो है एयरपोर्ट और उसके आसपास के इलाके में काफ़ी अच्छी बादलों का जमावड़ा बना हुआ है और जो दिल्ली रडार है उसके प्रभाव में मॉडरेट टू इंटेंस थंडरस्टॉर्म की एक्टिविटी होने की संभावना बनी हुई है आज दोपहर दिल्ली की अगर हम बात करें और शाम की बात करें तो। इसी के साथ साथ अगर हम पश्चिम और मध्य भारत की बात करें तो वहाँ पर भी आइसोलेटेड से स्कैटर्ड प्लेसेस में हल्के से मध्यम स्तर की वर्षा के साथ साथ थंडरस्टॉर्म, लाइटनिंग और गस्ती विंड की स्थिति बनी हुई है, जिसमें गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश, विदर्भ, छत्तीसगढ़ शामिल हैं। वहाँ पर आज संभावनाएं बनी हुई हैं। ये स्थिति बने रहने की इसी के साथ साथ ओलावृष्टि की संभावना छत्तीसगढ़ में उन्नीस तारीख को बनी हुई है। इसी के साथ साथ हम दक्षिण प्रायद्वीपीय अगर भारत की बात करें तो वहाँ पर भी आइसोलेटेड से स्कैटर्ड हल्के से मध्यम स्तर की वर्षा, थंडरस्टॉर्म, लाइटनिंग और गस्टी विंड की संभावना दिखाई देती है, जिसमें आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटका, उत्तरी इंटीरियर तमिलनाडु, केरला शामिल हैं, जिसमें आज ये स्थिति देखने को मिल सकती है। इसी के साथ साथ जो है भारी वर्षा जो है तटीय आंध्र प्रदेश में आज एक दो स्थानों पर होने की संभावना बनी हुई है। अगर हम पूर्वी और पूर्वोत्तर राज्यों की बात करें तो वहाँ पर भी वाइड स्प्रेड से फेयरली वाइड स्प्रेड हल्के से मध्यम स्तर की वर्षा, थंडरस्टॉर्म, लाइटनिंग, गस्टी विंड आपका देखने को मिल सकता है सब वेस्ट बंगाल में और पूर्वोत्तर राज्यों में उन्नीस से लेकर के तेईस के बीच में। इसी के साथ साथ इसके साथ स्कैटर्ड से फेयरली वाइड स्प्रेड हल्के से मध्यम स्तर की वर्षा के साथ साथ थंडरस्टॉर्म की स्थितियां देखने को मिल सकती हैं पूर्वी भारत में उन्नीस से लेकर के इक्कीस मार्च के बीच में। इसी के साथ साथ ओलावृष्टि की संभावना जो है पश्चिम बंगाल, सिक्किम में उन्नीस तारीख यानी आज के लिए बनी हुई है। इसी के साथ साथ भारी वर्षा एक दो स्थानों पर अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, सब वेस्ट बंगाल, सिक्किम में उन्नीस से लेकर के इक्कीस मार्च के बीच में बनी हुई है। वहीं तटीय वहीं गंगेटिक वेस्ट बंगाल में उन्नीस तारीख को और बिहार में बीस तारीख को भारी वर्षा एक दो स्थानों पर होने की संभावना दिखाई देती है। वहीं अगर आप भारी से अति भारी वर्षा यानी कि बारह से लेकर के बीस सेंटीमीटर तक के स्तर की वर्षा भी आसाम, मेघालय में आज और कल होने की संभावना है। अगर हम तापमान की बात करें तो जैसा कि हमें पता है कि कल जो है भारत में कई सारे स्थानों में थंडरस्टॉर्म की गतिविधियां देखने को मिली, इसकी वजह से पारा जो है थोड़ा सा गिर गया है। परंतु फिर भी अगर हम पूर्वान की मान की बात करें आने वाले पाँच दिनों में, तो अगर हम मध्य और पूर्व भारत की बात करें तो वहाँ पर कोई ख़ास बदलाव तापमान में होता हुआ नहीं दिख रहा आने वाले दो दिनों में। लेकिन उसके बाद जैसे ही स्थिति वर्षा का दौर थोड़ा सा कम हुआ तो वहाँ पर टेम्परेचर जो है राइज हो, होने की संभावना धीरे धीरे तीन से पाँच डिग्री सेल्सियस आने वाले दो दिन के बाद बढ़ने की संभावना दिखाई देती है। वहीं अगर महाराष्ट्र की बात करें तो वहाँ पर तापमान जो तीन से पाँच डिग्री सेल्सियस आने वाले तीन दिनों में धीरे धीरे बढ़ने की संभावना है। उसके बाद उसमें कोई खास बदलाव होने की संभावना नहीं है। अगर हम बाकी हिस्से की बात करें तो वहाँ पर कोई खास बदलाव अधिकतम तापमान होता हुआ नहीं दिख रहा। इसी क्रम में आज हमने देखे नारंग, नारंगी रंग ऑरेंज कलर आपका उत्तर पश्चिम, मध्य, पूर्व और पूर्वोत्तर राज्यों में दे रखा है, क्योंकि और वहाँ पर ओलावृष्टि के साथ साथ जो है मॉडरेट से इंटेंस थंडरस्टॉर्म लाइटनिंग की स्थितियाँ बनी हुई हैं। और वो अगर बाकी बात करें तो भारत के ज़्यादातर हिस्सों में हमने थंडरस्टॉर्म की चेतावनी जारी कर रखी है, सिवाय जो तटीय महाराष्ट्र और गोवा वहाँ पर छोड़ दिया और हमारे जो आइलैंड्स हैं जैसे लक्षद्वीप है और आपका अंडमान निकोबार द्वीप समूह, वहाँ पर थंडरस्टॉर्म की अभी स्थिति नहीं बनी हुई है। हालाँकि जो मैदानी इलाके हैं भारत के ज़्यादातर हिस्सों में हमने मैदानी और जो हिली इलाके वहाँ पर भी थंडरस्टॉर्म, लाइटनिंग, गस्टी विंड और एक दो स्थानों पर जैसा हमने अभी पढ़ के बताया हिल स्टॉर्म की स्थितियाँ बनी हुई हैं। अगर हम कल की बात करें तो कल भी आप देख सकते हैं ज़्यादातर उत्तर भारत में, जिसमें मध्य भारत भी शामिल है, जो आपका बेल्ट है यानी उत्तर पश्चिम, मध्य पूर्व और पूर्वोत्तर राज्यों में, उसके साथ साथ दक्षिण पूर्वी भारत में तटीय आंध्र प्रदेश, रायलसीमा और केरला में भी थंडरस्टॉर्म की स्थितियाँ 20 तारीख को भी बने रहने की संभावना इस मैप से दिखाई देती है। अगर 21 तारीख की बात करें तो इसमें थोड़ी सी उत्तर पश्चिम भारत में और दक्षिण पूर्वी भारत के साथ साथ पूर्वी भारत में थोड़ी सी कमी आने की संभावना है, परंतु ये स्थिति जो है गुजरात में और आपका जो पूर्वी मध्य प्रदेश के साथ साथ जो विदर्भ, छत्तीसगढ़ और पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार और झारखंड का एरिया, वहाँ पर थंडरस्टॉर्म की स्थितियाँ बनी रहेंगी। इसी के साथ साथ इक्कीस तारीख को उत्तराखंड में भी ये चेतावनी जारी है और इसी के साथ साथ भारी वर्षा का दौर और थंडरस्टॉर्म की स्थितियाँ पूर्वोत्तर राज्यों में लगातार इक्कीस तारीख को बनी हुई दिखाई दे रही हैं। वहीं अगर हम बाईस तारीख की बात करें तो ये स्थिति में कमोबेश और कमी आने की संभावना है, लेकिन फिर भी एक दो स्थानों पर झारखंड में, इसके साथ साथ तेलंगाना और गुजरात में थंडरस्टॉर्म इक्का दुक्का जगह पर होने की संभावना है। वहीं तेईस तारीख से आप देख सकते हैं दोबारा से उत्तर पश्चिम भारत में, जिसमें पश्चिमी राजस्थान और जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश के साथ साथ गुजरात शामिल है, वहाँ पर एक नया एपिसोड भी दिखाई आता हुआ दिखाई दे रहा है। इसलिए तेईस तारीख को हमने पुनः उत्तर पश्चिम भारत में, उसके साथ साथ गुजरात में थंडरस्टॉर्म के सिंबल्स लगा रखे हैं। तो आज के बस के लिए बस इतना ही। बाकी हमारा अनुरोध है कि हमारे आप नाउ कास्ट पे, जो कि मौसम dot I M D dot gov dot in पर अवेलेबल है, इसके साथ साथ हम फेसबुक और ट्विटर के माध्यम से भी तथा हमारे जो क्षेत्रीय और जो राज्य बार हमारे जो मौसम केंद्र हैं वो भी अपने फेसबुक ट्विटर पेजेस पे इस थंडरस्टॉर्म की स्थिति को लगातार अपडेट कर रहे हैं। आप चेतावनियां देखते रहिए। इसी के साथ साथ हम लास्ट में चलते चलते आपको ये बता दें कि इसके जो सावधानियां वो ये हैं कि आप घरों में रहें, थंडरस्टॉर्म के टाइम पे दरवाजे खिड़कियां बंद रखें और जहां तक संभव हो आप बाहर जाने से बचें जब तक ये स्थिति थंडरस्टॉर्म की बनी हो। इसके अलावा आप अगर कहीं बाहर में हैं तो आप सेफ सेफ जगह पे चले जाएं, शेल्टर्स में चले जाएं और पेड़ के नीचे जाने से बचें। इसी के साथ साथ आप जो है कंक्रीट के जो फ्लोर्स हैं उसमें न लेटें। इसके साथ साथ जो है इसके साथ साथ जो हमारे इलेक्ट्रिक अप्लाइंसेस हैं उनको भी आप अनप्लग करके रखें थंडरस्टॉर्म के टाइम पे। और इसके अलावा अगर आप कहीं तालाब में, नदी में, नाले में कहीं नहा रहे हैं या कुछ कुछ एक्टिविटी वाटर बॉडी में कर रहे हैं तो आप उससे इमीडिएट बाहर आ जाएँ और सेफ शेल्टर में चले जाएँ। इसके अलावा ऐसे ऑब्जेक्ट्स को उनसे दूर रहें, ऐसे इलेक्ट्रो जैसे इलेक्ट्रिक पोल्स वगैरह हैं जिसमें इलेक्ट्रिसिटी की कंडक्ट होने की संभावना है, इलेक्ट्रिसिटी का संचार होने की संभावना है, उनसे दूर बने रहें। इसी के अलावा आप हमारे लगातार फेसबुक और ट्विटर पेज को देखते रहिए। हम विभिन्न माध्यमों से आप तक अपनी जानकारी साझा कर रहे हैं। आपसे अनुरोध है कि आप उसको यूज़ करें और अपनी चेतावनी या अपने आप को सुरक्षित रखें। इसी के साथ साथ किसान भाइयों के लिए भी हमारा अनुरोध लगातार हम लोग बता रहे हैं कि पोस्टपोन हार्वेस्टिंग कर दें, खासतौर से जहाँ पर थंडरस्टॉर्म की एक्टिविटी चल रही है, जैसा कि हमने पहले ही बताया। और अगर आपने ऑलरेडी हार्वेस्ट फसल को काट लिया है तो उसको सेफ प्लेस पर रख लें, है ना, उसको खुले हुए मैदान में रखने से बचें। इसके इसके अलावा अगर हो सके तो उसको जो आपकी सीड्स हैं उससे ढकने ढकने और उनको उन मॉइस्चर जाने से बचने की कोशिश करें। इसी के अलावा जो मैच्योर फ्रूट्स हैं, वेजिटेबल्स हैं, उनको हार्वेस्ट कर लें जल्दी से जल्दी आसाम में, और उनको जो अगर ऑलरेडी फ्रूट्स को हार्वेस्ट कर लिया है तो उनको आप सेफर जगह पर रख दें। इसके अलावा बहुत सारी चेतावनी आप यहाँ पे हमने साझा की है, आप हमारे वेबसाइट के माध्यम से भी और हमारे इस वीडियो के माध्यम से आप देख सकते हैं। इसके अलावा ये आप हेल नेट्स यूज़ कर सकते हैं और इसके अलावा जो हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स हैं उसमें मैकेनिकल सपोर्ट दे सकते हैं उनको, सब्जियों को भी आप सपोर्ट दे सकते हैं, उनके उनकी उनको बचा सकते हैं इस जो ऑनगोइंग एक्टिविटी है। आज के लिए बस इतना ही और कल फिर हाजिर होंगे ताज़ा अपडेट्स जानकारी साझा करने के लिए। तब तक के लिए नमस्कार।